हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं hero splendor plus B S six दो हज़ार बीस मॉडल के बारे में। आज हम इस गाड़ी का रिव्यू करेंगे और इस गाड़ी में क्या-क्या features हैं, क्या-क्या बदलाव हुए हैं bs6 आने के बाद और इसका माइलेज कितना है और इसका ऑन रोड प्राइस कितना है। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और प्रेस कर देना दोस्तों बेल आइकन को। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करता हूँ। इसकी जो हेडलाइट और वाइजर है वो पहले की तरह ही, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है, इसमें आपको 35 वाट का बल्ब मिल जाता है। इसके ऊपर आपको hero splendor plus का यहाँ पे आपको स्टिकर मिल जाता है। इसके साइड में आपको जो है दो ग्राफिक्स मिल जाते हैं इसके वाइजर पर, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगते हैं। पहले से अच्छी क्वालिटी के नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं इसमें आपको। इसके साथ ही आप देख सकते हो यहाँ पे नेम प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है। टायर की जो ग्रिप है कुछ इस टाइप से आपको मिल जाती है। इसके फ्रंट सस्पेंशन को लेकर तो इसमें आपको telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको जो है आईबीएस का लोगो मिल जाता है और पूरा का पूरा शाइनी ब्लैक मडगार्डर मिल जाता है। मडगार्डर के ऊपर दोस्तों यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं कुछ गोल शेप में। और यहाँ पे टायर के साइज़ की बात करूँ तो अस्सी सौ अठारह का यहाँ पे आपको टायर का साइज़ मिल जाता है। इस गाड़ी में आपको ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं हीरो कंपनी की तरफ से और यहाँ पे आप सी एट कंपनी के टायर मिलते हैं इस गाड़ी में आपको। और जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको जो पूरा का पूरा एलॉय व्हील सिल्वर में दे रखा है, इंजन से लेकर पीछे की साइड तक। जैसा कि आप देख सकते हो थीम इसकी सिल्वर है। अब चलता हूँ दोस्तों इस गाड़ी के दूसरी साइड में। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो आईबीएस का यहाँ पे आपको लोगो मिल जाता है, यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। इस गाड़ी में आपको जो है इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। अगर आप इस गाड़ी में फ्रंट की कोई भी ब्रेक अप्लाई करते हो या रियर की कोई भी ब्रेक अप्लाई करते हो तो आपकी दोनों ब्रेक एक साथ इस गाड़ी में काम करती हैं। अब बात करूँ इस गाड़ी के मीटर कंसोल की तो यहाँ पे आपको 30 से 50 की स्पीड मिल जाती है। इकोनॉमिक जोन में सबसे ज़्यादा हाई हाई माइलेज पाने के लिए 140 किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी मिल जाती है। यहाँ पे आपको जो है साइड स्टैंड का इंडिकेशन की लाइट भी मिलती है और पेट्रोल के लिए आपको जो है एनालॉग टाइप का मीटर भी मिल जाता है। यहाँ पे आपको गियर को न्यूट्रल करने का इंडिकेशन लाइट मिलती है। यहाँ पे आपको हेडलाइट की इंडिकेशन लाइट मिलती है। यहाँ पे आपको जो है माल फंक्शन की लाइट भी मिल जाती है। अगर आपकी गाड़ी में कोई टेक्निकली डिफ़ॉल्ट होता है तो आपकी जो माल फंक्शन की जो लाइट है वो ब्लिंक करने लगती है और यहाँ पे आपको जो लेफ्ट टर्न और राइट टर्न की इंडिकेशन की लाइट मिल जाती है। अब हैंडल बार की तरफ देखोगे तो यहाँ पे आपको जो है हॉर्न का स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है इंडिकेटर की स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आपको लो बीम और हाई बीम की स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है पासिंग की लाइट नहीं दे रखी है। यहाँ पे आपको जो है गाड़ी का सेल्फ की बटन दे रखी है। अगर आप I three S वाली बाइक लेते हो तो यहाँ पे आपको जो I three S वाली बटन मिल जाती है। इसके साथ ही यहाँ पे जो आपको जो है दो ओ आर बी एम सी भी मिल जाते हैं। अगर आप गाड़ी को परचेज करते हो तो यहाँ पे आपको जो है फ्यूल टैंक के ऊपर जो है सावधानियाँ बरतने के लिए आपको जो है स्टिकर लगाया गया है। इस गाड़ी में आपको ज़्यादा फ्यूल कभी भी नहीं भरवाना है फुल।
तो bs6 आने पर इस गाड़ी के जो ग्राफिक्स हैं दोस्तों वो पूरे के पूरे चेंज हो चुके हैं। पहले की भांति जैसा कि आप देख सकते हो डिज़ाइन इसकी पहले से ज़्यादा यूनिक लग रही है। यहाँ पे आपको hero का स्टिकर मिल जाता है और बड़े से ग्राफिक्स मिल जाते हैं कुछ लाइन टाइप के। स्प्लेंडर प्लस का थ्री में आपको यहाँ पे लोगो मिल जाता है, क्रोम फिनिश का। यहाँ पे आपको दो छोटे ग्राफिक्स भी मिल जाते हैं और पीछे की साइड में देखोगे तो ग्राफिक्स की पट्टियाँ यहाँ भी आपको मिल जाती हैं। बात करें इस गाड़ी के ग्रैब हैंडल की तो यहाँ पे आपको मेटल का पुराना वाला ही ग्रैब हैंडल मिल जाता है, जिस पे आप बहुत सारा सामान कैरी कर सकते हो, बांध भी सकते हो। यहाँ पे आपको थोड़े से ग्राफिक्स यहाँ भी आपको मिलते हैं और यहाँ पे आपको जो है थोड़े से फ्लेक्सिबल टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं। पहले से इनकी जो क्वालिटी है बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसकी टेल लाइट की बात करें तो यहाँ पे आपको hero का स्टिकर मिल जाता है। टेल लाइट इसकी जो पुराने मॉडल जैसी है ही और यहाँ पे आपको जो है रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। इसका जो पीछे वाला मडगार्डर है वो थोड़ा सा चेंज है, जैसा कि आप देख सकते हो। बात करूँ इसकी सीट की क्वालिटी की तो सीट की क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी है, पहले की भांति बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, जैसा कि आप देख सकते हो। दो आदमी अच्छे से बैठकर इस गाड़ी पर जा सकते हैं दोस्तों। बात करें इसके फ्यूल टैंक को लेकर तो इसमें आपको 9.8 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। यहाँ पे आपको जो है टूल बॉक्स मिल जाता है, इसमें आप अपने गाड़ी के टूल्स और गाड़ी के डॉक्यूमेंट रख सकते हो। इसमें आपको पावर स्टार्ट का स्टिकर मिल जाता है और प्रोग्रामेड fi का स्टिकर भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। अब बात करें इस गाड़ी के इंजन की तो इसमें आपको 97.2 सीसी का air cooled four stroke single cylinder engine मिलता है। इसमें आपको मैक्सिमम पावर मिलती है 8.01 पीएस 8000 आरपीएम पे। इसका जो मैक्सिमम टॉर्क है 8.05 न्यूटन मीटर 6000 आरपीएम पे। इसका जो माइलेज कंपनी क्लेम करती है 80 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज क्लेम करती है दोस्तों। तो इस गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 165 mm नीचे की साइड में, जैसा कि आप देख सकते हो, और 112 केजी इस गाड़ी का टोटल कर्व वेट है। और दोस्तों इस गाड़ी के जो फ्रंट और रियर वाले जो ड्रम ब्रेक हैं उनका जो साइज है 130 mm। अब बात करें इस गाड़ी के इंजन की तो जैसा कि आप देख सकते हो ओल्ड टाइप का ही आपको इसमें इंजन मिलता है, hero की बैचिंग मिल जाती है, वही पुराना वाला इंजन मिलता है, इंजन बिल्कुल चेंज नहीं है। यहाँ पे आपको सेल्फ का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको इंजन ऑयल फिल करने का कैप मिल जाता है, यहाँ पे आपको जो है ब्रेक पैड मिल जाता है क्रोम में, यहाँ पे जिस पे सेफ्टी फीचर के हिसाब से तार लगाया गया है जिससे कि आपके जूते चप्पल ना जलें। कुछ ब्लैक फिनिश में आपको जो है इसका साइलेंसर मिल जाता है, एग्जॉस्ट मिल जाता है, इस पर आपको कैटलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है, इसके ऊपर एक क्रोम की प्लेट भी लगाई जाती है जब आप गाड़ी को परचेज करते हो। तो इसका जो साइलेंसर है वो पीछे से टोटली पूरा चेंज हो चुका है, इसकी शेप भी आप पीछे से देख सकते हो। इसके ऊपर आपको एक क्रोम की प्लेट लगाई जाती है जब आप गाड़ी को परचेज करते हो। तो इसके जो एडजस्टेबल फुट रेस्ट मिल जाते हैं आगे और पीछे वाले। इसका जो गाड़ी को स्टार्ट करने वाला लीवर भी आपको क्रोम में मिलता है। इसके बाद जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे गाड़ी का जो स्पार्क प्लग है यहाँ पे आपको दे रखा है। स्पार्क प्लग के नीचे आपको जो है ऑक्सीजन सेंसर दे रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक क्रोम फिनिश में अच्छा सा लेग गार्ड जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाता है। और नीचे की साइड में आपको जो है ब्लैक कलर का हॉर्न मिल जाता है। चलते हैं इस गाड़ी के दूसरी साइड में। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये गाड़ी टोटली फ्यूल इंजेक्शन बाइक है। इस गाड़ी में बहुत सारे बदलाव हो चुके हैं।
हेड पे भी आपका जो है सेंसर दिया गया है, इसका मतलब हेड भी चेंज हो चुका है। TPS throttle position sensor आपका यहाँ पे मिल जाता है इस गाड़ी में। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, hero की यहाँ पे आपको बैचिंग मिल जाती है, फोर गियर का ट्रांसमिशन मैनुअल सेटअप मिल जाता है। इसके साथ ही एडजस्टेबल आपके फुटरेस्ट मिल जाते हैं, ब्लैक कलर के आपको स्टैंड मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो एडजस्टेबल फुटरेस्ट पीछे वाला भी मिलता है। और चैन सेट के कवर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है मेटल में मिलने वाला है, जो कि पहले से आपको मिलता आ रहा था स्प्लेंडर प्लस में। मेटल की क्वालिटी है, इसमें आपको प्लास्टिक का चैन सेट का कवर नहीं मिलता है। इसके सॉकर की बात करूँ तो दोस्तों इसमें आपको जो है five step adjustable hydraulic shock absorber type के रियर सॉकर मिलते हैं। इन सॉकर को आप जो है आराम से एडजस्ट कर सकते हो अपने वेट के हिसाब से। पे मिल जाता है आपको एक साडी गार्ड ब्लैक कलर का, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि अभी पूरा का पूरा कसा हुआ नहीं है। और पीछे की तरफ देखें तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो दूसरी साइड में भी आपको जो है एडजस्टेबल सॉकर मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव स्टेप एडजस्टेबल सॉकर। यहाँ पे आपको जो है ब्रेकिंग सिस्टम दे रखा है पूरा का पूरा, देख सकते हो। टायर के साइज़ की बात करूँ तो अस्सी सौ अठारह का यहाँ पे आपको रियर का टायर साइज़ मिल जाता है। सी एट का सिक्योरा वाले, सिक्योरा जूम वाले आपको जो है टायर मिल जाते हैं। कुछ इस टाइप की आपको जो है ग्रिप मिल जाती है यहाँ पे आपको। तो दोस्तों फाइनली बात करूँ इस गाड़ी के on road price Mathura UP को लेकर, तो अगर आप इसको kick start alloy B S six में लेते हो तो बहत्तर हज़ार दस रुपये का इसका ऑन रोड प्राइस है। अगर आप इसको self start alloy wheels B S six में लेते हो तो चौहत्तर हज़ार चार सौ पचास इस गाड़ी का ऑन रोड प्राइस है। अगर आप इसको self start alloy wheels i three S version में लेते हो तो आप इसको पचहत्तर हज़ार सात सौ बीस रुपये का इस गाड़ी का ऑन रोड प्राइस है।
तो दोस्तों ये।
मथुरा यूपी का ऑन रोड प्राइस था। अगर आप भी अपनी सिटी के हिसाब से ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी के हिसाब से ऑन रोड प्राइस बता दूंगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, शेयर कर देना और दोस्तों इस मेरे Dev mtr channel को सब्सक्राइब कर देना और प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।